Hello everyone, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta. आज मैं theories of Teaching में आपके साथ में normative theories of Teaching की बात करूंगी। हमारे टाइप्स चल रहे हैं theories of Teaching के, जिसमें मैंने आप लोगों के साथ में formal theories of teaching share किया, descriptive theories of teaching share किया। और इसको स्टार्ट करने से पहले आप concept of Teaching ज़रूर पढ़ें कि टीचिंग होता क्या है, concept ऑफ theories पढ़ें कि theories क्या होता है, उसके फैक्ट्स क्या हैं, theories of Teaching क्या होता है, उसके फैक्ट्स क्या हैं। इन सब की मैंने वीडियो बना रखी है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी ताकि आप उसको देख पाएँ। फिर उसके बाद में आप नॉर्मल theories of Teaching देखें, descriptive theories of Teaching देखें, उसके बाद में ये normative theories of Teaching आता है हमारा। तो ये सारे कंसेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना रखे हैं और आपका मैं लिंक भी शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ताकि आपको हेल्पफुल रहे। जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है theories of Teaching हमारा। जो भी बच्चे एजुकेशन से जुड़े हुए हैं, चाहे वो कोई भी कोर्स क्यों ना कर रहे हों, चाहे वो डी एल एड हो, बी एल एड हो, या आपका B.ED हो, एम एड हो, जो बच्चे UPTET की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, DSSSB की तैयारी कर रहे हैं, CDP पढ़ रहे हैं, CTET के लिए देखिए CDP पढ़ना, पैडागोजी करना बहुत ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और पैडागोजी के लिए ये चीज़ें आनी बहुत ज़रूरी हैं, तभी आप उसको सॉल्व कर पाएंगे, नहीं तो बच्चों को फिर पैडागोजी मुश्किल लगती है कि उसमें क्या ऑप्शन हम चूज़ करें। इसलिए अपने इस कंसेप्ट को ज़रूर क्लियर करें। तो चलिए इसको मैं स्टार्ट करती हूँ normative theories of Teaching को, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो देखिए, normative theories of Teaching, शिक्षण के नियामक Siddhant या इन्हें निर्देशात्मक सिद्धांत भी बोलते हैं और सामान्य स्थिति शिक्षण सिद्धांत भी इनको बोला जाता है। देखिए, normative theories of Teaching क्या है, it is concern with human behaviour. तो जो इसमें क्या देखा जाता है, व्यवहार देखा जाता है, कंसर्न करती है कि क्या जो, अब देखिए बिहेवियर की बात करते हैं तो सीधी सी बात है, लर्नर की बात होती है, बच्चे की बात होती है जो सीख रहा है, है ना, तो उसका क्या बिहेवियर है, क्या चल रहा है, उसका बिहेवियर में कुछ चेंज आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो ये थ्योरी हमें यही बताती है। देखिए, normative theories of teaching are as under, यानी कि ये जो हमारा सामान्य स्थिति शिक्षण सिद्धांत है, इसको मुख्यतः चार भागों में बांटा जाता है। तो वो चार पार्ट कौन कौन से हैं? फर्स्ट है हमारा the cognitive theory of teaching, second is theory of teaching behaviour, third है हमारा the psychological theory of teaching और फोर्थ है हमारा जनरल theory of Teaching.
अब इन चारों को हम एक एक करके पढ़ेंगे कि होता क्या है ये। तो देखिए, the cognitive theory of teaching, इसको क्या बोलते हैं हम? शिक्षण के संज्ञानात्मक सिद्धांत या ज्ञानात्मक सिद्धांत भी इसको बोला जाता है। तो one theory of teaching can not satisfy the purpose of education, यानी कोई भी एक थ्योरी जो हमारा एजुकेशन पर्पज़ है उसको सेटिस्फाई नहीं कर सकती, यानी उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकती। Hence there can be more than one theory of teaching, इसलिए क्या है, एक से ज़्यादा थ्योरी ऑफ टीचिंग हो सकती हैं। The assumptions behind this is that the teaching may be analysed in the following four way. तो इसके बाद इसका क्या मतलब है, the assumptions, इसकी जो मान्यता है क्या है, ये किस अवधारणा पे आधारित है। ये ये चार मुख्यतः चार ऐसे एनालिसिस हैं, ऐसे अवलोकन हैं जिसके ऊपर ये आधारित है। तो देखिए जो चार विश्लेषण है, चार एनालाइज है, वो क्या बेस है उसके। तो फर्स्ट है हमारा उसमें से types of teacher activities, types of teacher activity, ये हमारा फर्स्ट पॉइंट है। तो क्या है इसके अंदर, teacher is to play multiple roles in teaching, यानी क्या है टीचिंग, क्या है एक टीचर को मल्टीपल रोल्स प्ले करने पड़ते हैं टीचिंग के अंदर, यानी शिक्षण के अंदर जो शिक जो हमारा शिक्षक है उसके मल्टीपल रोल होते हैं, प्लस जो हमारे शिक्षण है उसके भी मल्टीपल रोल्स होते हैं। जो हमारी शिक्षा है तो शिक्षा के क्या रोल होते हैं, like adviser, counsellor, motivator, demonstrator, curriculum planner and evaluator. तो ये क्या है, हमारे रोल होते हैं टीचिंग के। इसका क्या मतलब है, अध्यापक दार्शनिक, निर्देशन, परामर्शदाता, प्रबंधक और परीक्षक की भूमिका निभाता है, है ना। तो ये देखिए जो मैंने वर्ड्स बोले हैं ना हिंदी के, जो हिंदी मीडियम के जो बच्चे पढ़ रहे हैं, इसको जो समझ रहे हैं वो इसको नोट कर सकते हैं। देखिए इसका क्या मतलब है कि जो एक टीचर है वो सिर्फ पढ़ा नहीं रहा, वो किसका काम कर रहा है, वो एडवाइस भी दे रहा है, वो काउंसलिंग भी कर रहा है, परामर्श दे रहा है बच्चों को, मोटिवेटर है वो, है ना, मोटिवेट कर रहा है बच्चों को, डेमोन्स्ट्रेटर है, करिकुलम प्लानर है, वो पूरा करिकुलम प्लान करता है कि बच्चों को किस तरीके से पढ़ना है, पाठ्यक्रम किस तरीके से तैयार करना है, और क्या है वो इवेल्युएटर है। तो क्या है, ये मल्टीपल रोल्स हैं टीचिंग एंड टीचर के, और इन्हीं के आधार पे क्या होता है, अलग अलग theories of teaching होती हैं। तो उसी को हम डिफाइन करते हैं अलग अलग तरीके से। इसलिए कहा गया है कि कोई भी एक थ्योरी टीचिंग को डिफाइन नहीं कर सकती। इसके बाद सेकंड है हमारा टाइप्स ऑफ एजुकेशन ऑब्जेक्टिव्स, यानी शैक्षिक उद्देश्य। शैक्षिक उद्देश्य के क्या प्रकार होते हैं, देखिए teaching takes place on the basis of different learning theories. जो टीचिंग है वो क्या है, वो कितनी लर्निंग और थ्योरीज, जो हमारी लर्निंग थ्योरीज हैं उसके ऊपर बेस होती है, वो कौन कौन सी, जैसे like philosophical theories of learning, psychological theories of learning, है ना। तो क्या होता है कि ये जो हमें अलग अलग चीज़ें बताई गई हैं, ये मैंने आप लोगों के साथ में थर्ड पॉइंट शेयर किया है, अब इससे सेकंड पढ़ लेते हैं, वो स्किप हो गया था। तो सेकंड हमारा टाइप्स ऑफ एजुकेशन ऑब्जेक्टिव्स, शैक्षिक उद्देश्य। Bloom's taxonomy of objective is an example of it, यानी कि जो ब्लूम की टेक्सोनॉमी है वो इसका एक बहुत बेटर एग्जाम्पल है, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, which has three types of objectives. उसमें क्या है, थ्री टाइप्स के हमारे उद्देश्य होते हैं, कौन कौन से, कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड साइकोमोटर, यानी कि ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक। ये थ्री टाइप्स के उसमें ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। इसके बाद में आता है हमारा थर्ड, जो अभी मैंने बाय मिस्टेक आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया था बीच में। तो ये थर्ड है हमारा टाइप्स ऑफ लर्निंग थ्योरीज, यानी कि अधिगम सिद्धांत के जो अलग अलग अधिगम सिद्धांत होते हैं वो किस तरीके से डिफाइन करता है। Teaching takes place on the basis of different teaching theories, यानी कि ये जो लर्निंग थ्योरीज जो टीचिंग है वो किसके बेस पे होती है, वो अलग अलग लर्निंग थ्योरीज के बेस पर होती है। जैसे कि साइक्लो फिलोसफिकल theories ऑफ लर्निंग हमारी साइकोलॉजिकल theories ऑफ लर्निंग है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि ये जितनी भी हमारी क्रियाएं होती हैं टीचिंग के अंदर वो सामाजिक, दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित होती हैं और प्रत्येक सिद्धांत के लिए विभिन्न प्रक्रियाओं का प्रयोग किया जाता है। और देखिए, अगर आपने कोई भी लर्निंग थ्योरी अगर आपने पढ़ी होगी तो उसमें आप हर एक लर्निंग थ्योरी में कहीं ना कहीं रीइंफोर्समेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं पुनर्बलन, उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो इसलिए ये थ्योरीज भी अलग अलग होती हैं और इन्हीं के इनको हम बेस बना सकते हैं किस लिए, टीचिंग के लिए, जिसके आधार पर टीचिंग का यानी शिक्षण का विश्लेषण होता है। इसके बाद में आता है हमारा fourth point, types of component of teaching, जिसका मतलब है अधिगम के तत्व, यानी कि अधिगम के अंदर क्या क्या है। Ann Miller has suggested four component, यानी कि जो एन मिलर थे उन्होंने फोर कंपोनेंट सजेस्ट किए हैं, चार तत्व उन्होंने सजेस्ट किए हैं। कौन कौन से हैं वो, ड्राइव, क्यू, रिस्पॉन्स और रिवॉर्ड। अब देखिए क्या होता है ये, अभी मैंने आपको जो एक तो हो गया हमारा ड्राइव, यानी कि किस तरीके से हम टीचिंग को आगे बढ़ा रहे हैं, प्रणोदर जिसको हिंदी में बोलते हैं। सेकंड होता है हमारा क्यू, अनुबोधक। थर्ड हमारा रिस्पॉन्स, कि क्या रिस्पॉन्स आ रहा है टीचिंग टीचिंग का। और फोर्थ है हमारा रिवार्ड, प्रतिफल, पुनर्बलन, जिसकी मैंने अभी बात की थी आपसे कि हर एक लर्निंग थ्योरी लर्निंग थ्योरीज जितनी भी होती हैं उसमें कहीं ना कहीं रीइंफोर्समेंट की बात होती है। तो वो ये चीज़ है कि ये वो क्या है, वो टीचिंग कंपोनेंट है वो, इसलिए उसकी बात होती है। Each component is in need of different teaching activities, और ये हर एक कंपोनेंट बहुत ज़रूरी होता है अलग अलग टीचिंग एक्टिविटीज़ में।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा theories of teacher behaviour. अब देखिए शिक्षक का व्यवहार, अब ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि टीचर का बिहेवियर कैसा होता है, तो वो भी एक चीज़ देखी जाती है कि बच्चे को पढ़ाते समय, स्टूडेंट को पढ़ाते समय बट टीचर का क्या व्यवहार है। तो theory of teacher behaviour explains the relationship of variables. जो टीचिंग का, जो टीचर के बिहेवियर का सिद्धांत है, व्यवहार का सिद्धांत है, तो वो क्या है, वो एक्सप्लेन करता है कि जो भी टीचर वेरिएबल्स यूज़ कर रही है उनका क्या रिलेशनशिप है आपस में। Theories of teacher behaviour is based on the following. जो टीचर के व्यवहार, शिक्षक के व्यवहार का सिद्धांत है वो किस पे बेस है, वो, वो देखिए नीचे दो पॉइंट दिए हुए हैं, इन पर बेस है ये। Teacher behaviour is social in nature, यानी कि जो भी टीचर का बिहेवियर है, जो भी शिक्षक का व्यवहार है वो कैसा होना चाहिए, सोशल होना चाहिए, सामाजिक होना चाहिए प्रकृति में। सेकंड है वो टीचर बिहेवियर is relative, यानी कि जो भी शिक्षक का व्यवहार है वो रिलेटिव होना चाहिए, यानी कि जो भी वो टॉपिक, सपोज कि कोई टीचर कोई टॉपिक को पढ़ा रहा है तो उसका पूरा कंसंट्रेशन वैसा ही होना चाहिए और उसका बिहेवियर भी वैसा ही होना चाहिए और उसका कोशिश ये होनी चाहिए कि बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा सीख पाए। तो वो होता है टीचर बिहेवियर is relative, यानी कि वो टॉपिक से रिलेटेड है। इसके बाद में आता है हमारा C point, the psychological theory of teaching, शिक्षण या शिक्षा का मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। अब ये क्या है देखिए, according to this theory the teaching is a short contractual relationship between the teacher and the student. यानी इस सिद्धांत के अनुसार क्या है, जो शिक्षा है, शिक्षा क्या है, वो एक संविदात्मक संबंध है किसके बीच में, शिक्षक और स्टूडेंट यानी विद्यार्थी के बीच में, यानी कि उन दोनों के बीच में एक कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप है कि टीचर सिखा रहा है और बच्चा सीख रहा है उस चीज़ को। This relationship accommodates some activities, यानी कि ये जो रिलेशनशिप है वो क्या करती है, कुछ एक्टिविटीज़, कुछ क्रियाएं समायोजित करती है which a teacher has to perform, और जो क्या होता है कि एक टीचर को परफॉर्म करना होता है। अब इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाती हूँ मैं कि अगर एक टीचर है, उसको टॉपिक अगर समझ, सपोज कीजिए कि उसको एसएसटी का कोई टॉपिक समझाना है, है ना, तो अब ये टीचर को देखना है कि वो एसएसटी का टॉपिक क्या ले रही है, किस तरीके से समझाना है। अगर उन्हें ग्लोब की ज़रूरत है तो वो ग्लोब का अरेंजमेंट कर रही है, उसके थ्रू बच्चे को समझा रही है। तो ये सब जो एक्टिविटी होती है वो टीचर को देखना होता है कि क्या उनको कंपोनेंट्स लेने हैं और किस तरीके से उन्हें पढ़ाना है। अगर आपने लेसन प्लान बनाया हो, जो कि मैंने शेयर भी किया हुआ है अपने चैनल पे, लेसन प्लान शेयर किए हुए हैं, तो उसमें भी आप देखेंगे कंपोनेंट्स में होता है कि बच्चे, टीचर क्या है, क्या टीचिंग एड्स ले रही है बच्चे को समझाने के लिए, है ना। तो ये चीज़ होता है कि एक टीचर का जो बिहेवियर होता है बहुत ही ज़्यादा बच्चे के साथ में एक कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप होता है कि वो कुछ सिखा रही है, बच्चा सीख रहा है, और जो टीचर सिखा रही है उसके अंदर बच्चे, टीचर को क्या क्या एक्टिविटीज़ लेनी है और क्या क्या उसको किस तरीके से परफॉर्म करना है।
इसके बाद में हमारा आता है D point and the last point, general theory of teaching, यानी शिक्षण के सामान्य सिद्धांत। दिस थ्योरी अज्यूम्ड, यानी इस थ्योरी का मानना है, the teaching process is designed and performed to produce change in behaviour of student. यानी कि जो भी शिक्षा का क्रिया है, शिक्षा की जो क्रिया है वो क्या है, डिज़ाइन की गई है और और इस तरीके से बनाई गई है और वो परफॉर्म भी ऐसी करती है कि कैसे परफॉर्म करती है, to produce change in behaviour of student. कि जो भी स्टूडेंट है, जो भी लर्नर है, विद्यार्थी है, उसका बिहेवियर चेंज हो पाए, उसके व्यवहार चेंज हो पाए, है ना। हम शिक्षा ही इसलिए देते हैं बच्चे को कि उसका जो बिहेवियरल चेंज उसके अंदर आ पाए, उसके व्यवहार में उसको चेंज आ पाए। तो तब अगर उसके व्यवहार में चेंज आ रहा है, उसका बिहेवियर में चेंज आ रहा है, तभी तो वो शिक्षा मानी जाएगी कि उसको शिक्षा कुछ मिली है, इसलिए वो चेंज है। तो ये क्या है, ये एक सामान्य सिद्धांत है शिक्षा का, कि यानी कि एक जनरल थ्योरी है कि ये तो जनरल थ्योरी का मतलब है कि एक सामान्य थ्योरी, सामान्य सिद्धांत के कि अगर बच्चा कुछ सीख रहा है तो उसके अंदर कुछ व्यवहार, उस चेंज उसके अंदर होना ही चाहिए, व्यवहारिक चेंज उसके अंदर होना ही चाहिए, है ना। तो इसीलिए क्या होता है कि जितना भी टीचिंग का हमारा प्रोसेस होता है वो बनाया ही इसी तरीके से जाता है और इसी तरीके से वो परफॉर्म किया जाता है कि बच्चे के व्यवहार में कुछ बदलाव आ सके। तो ये हमने चार थ्योरी हमने पढ़ी हैं आज, ये नॉर्मेटिव थ्योरीज के पार्ट्स थे हमारे। तो आज ये टीचिंग ऑफ थ्योरी और theories of Teaching हमारा कंप्लीट हो गया है टॉपिक। इसके सारे वीडियोस मैं आप लोगों के साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी। जो आपका मीनिंग ऑफ थ्योरी था, मीनिंग ऑफ टीचिंग था, आपका meaning of theories of teaching है, वो भी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया है। इस टॉपिक को पूरे अच्छे से एक्सप्लेन करके मैंने आप लोगों को बताया है, तो ये सब आप नोट डाउन कर सकते हैं। और ये देखिए जो कंटेंट मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है ये अपने आप में इतना है कि अगर आप इसको को लिखेंगे, नोट्स बनाएंगे तो एक फुल फ्लैश क्वेश्चन बन जाता है जो कि आपके एग्जाम में बहुत यूजफुल रहेगा। और theories of Teaching बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से क्यों ना कर रहे हो कोई भी कोर्स, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आप इसको तैयार ज़रूर कीजिए। और देखिए जो इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स है वो शेयर कर लेती हूँ अब मैं आप लोगों के साथ में। तो फर्स्ट है हमारा एजम्पशंस। एजम्पशन का मतलब क्या होता है, मान्यता। एनालाइज्ड मतलब विश्लेषण। थर्ड है हमारा एडवाइज़र, सलाहकार। नेक्स्ट is counsellor. Counsellor मतलब मार्गदर्शक, परामर्शदाता। मोटिवेटर, मोटिवेटर मीन्स प्रेरक। कॉग्निटिव, कॉग्निटिव मीन्स संज्ञानात्मक। अफेक्टिव, अफेक्टिव मतलब भावात्मक। साइकोमोटर, साइकोमोटर मतलब मनोप्रेरणा, मन प्रेरक।
फिलोसफिकल थ्योरी दार्शनिक सिद्धांत, रिस्पॉन्स मतलब प्रतिक्रिया, अनुक्रिया, वेरिएबल्स, वेरिएबल्स मतलब चर वस्तुएं, प्रभावित करने वाली वस्तुएं, सोशल, सोशल मतलब सामाजिक, नेचर, नेचर मतलब प्रकृति, रिलेटिव, रिलेटिव मतलब सापेक्ष या अपेक्षित, कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप यानी संविदात्मक संबंध, अकोमोडेट्स यानी समायोजित करना, अज्यूम्ड कल्पित या ग्रहण, डिजाइंड रूपरेखा के अनुसार या बनाया गया, परफॉर्म्ड, परफॉर्म्ड मतलब प्रदर्शन किया या क्रियान्वित किया या करना, क्यू, क्यू का मतलब होता है अनुबोधक या संकेत। तो ये देखिए जो मैं डिफ़िकल्ट वर्ड्स हमेशा शेयर करती हूँ टॉपिक के एंड में, तो ये होते हैं कि आपके जो भी मैंने टॉपिक पढ़ाया उसी में से इन बिटवीन होते हैं ये, ताकि बच्चों को हेल्प मिल सके इनको समझने में, करने में। अगर इससे के अलावा भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं और इसी तरीके से मेरे साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट मैं बहुत जल्दी आपके साथ में एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेके आऊँगी, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।